नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कभी भी जब आप अपना घर बना रहे हैं तो कोई भी मिस्त्री चाहे ठेकेदार के बातों के बहकावे में ना आए। वो अपने अनुसार बोल देगा नहीं ऐसा होता है, मैं तो 20 साल से काम करवा रहा हूँ, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि एक छत का ढलाई हुआ, छत के ढलाई के में ऐसे क्या गलती कर दिया मिस्त्री ने कि भाई ऊपर से जो है जैसे पपड़ी नहीं छूटता है वैसे छूट रहा है। आखिर क्या गलती है? तो देखिए क्या है, हम आपको बता दूं कि जब भी कभी हम लोग छत ढलाई करते हैं उसमें मैंने हमेशा बोला है कि भाई छत ढलाई के समय हमको बहुत सारे चीज़ का ध्यान देना है। भाई कवर ब्लॉक ठीक तरीके से दिया है कि नहीं दिया, मतलब कि शटरिंग और सरिया के बीच में गैप है या नहीं है, प्रॉपर कवर हर जगह बीम में हो चाहे स्लैब में हो है कि नहीं है। साथ ही जब आप कंक्रीट पोरिंग ढलाई करेंगे तो बीम में प्रॉपर कंक्रीट वाइब्रेटर इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, जिससे क्या है कि भाई कंपैक्शन पूरी अच्छी तरीके से हो, नहीं तो जब आप बीम का डिसटरिंग करेंगे तो पूरा जो आपको वो जो हनीकम तरह दिखेगा, जिससे क्या है कि पानी उधर से टपकेगा। और स्लैब में भी, छत में भी जो है अच्छे तरीके से वाइब्रेटर होना चाहिए। अब हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे मिस्त्री का दिमाग क्या है, उन्होंने क्या दिमाग लगाया और क्या गलती कर बैठा। मिस्त्री क्या दिमाग लगाया कि भाई कि छत ढलाई कर देते उसके साथ ही जो है हम उसके ऊपर सीमेंट सले का घोला मार देते तो पूरा प्लेन हो जाएगा, जिससे क्या क्रैक नहीं होगा। ये माथा फोड़ वाला दिमाग है। अब उसका रिजल्ट आपको दिखाते क्या हो गया। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि छत ढलाई हो चुका है, उसके बाद जब पाउंडिंग किया गया पानी पटाने, पानी देने के लिए, तो इसमें क्या किया था, छत जैसे ढलाई होते जा रहा, सीमेंट सलरी से ऊपर जो है पूरा बिछाते जा रहा है भाई कि हाँ कि भाई इसमें क्रैक नहीं आएगा, पानी नीचे नहीं जाएगा। ये सबसे बड़ा गलती है। अब ऐसे आप कभी भी जो है जब आपका छत ढलाई हो उस समय आपको कभी भी जो है क्या नहीं करना है कि भाई ढलाई के समय ही जो है सीमेंट पानी का सलरी मतलब घोला बना करके बिल्कुल नहीं डालना है। ये गलत फहमी में ना रहे कि भाई वाटर प्रूफिंग का काम करेगा, ये गलत फहमी में ना रहे कि इससे मजबूती आएगा। और लोग सोचता है भाई कि एक ही बार में काम निपटा देते हैं, तो उससे आपको ये रिजल्ट देखने को मिलेगा। और साथ ही जो है अगर आप अपने छत की ढलाई कर रहे हैं, बीम और स्लैब, पहले लोग क्या करता है बीम ढाल लेता है, फिर उसके ऊपर छत का जो है मतलब बीम में पहले कंक्रीट डालेगा, फिर छत में कंक्रीट डाले, छत में वाला में कंक्रीट डालेगा, जिससे एक टाइम ड्यूरेशन होने की वजह से दोनों का बॉन्डिंग अच्छा से नहीं हो पाता। और फिर क्या करता है बीम में तो मान कंपैक्शन किया नहीं भी करता बहुत लोग, छत में नहीं करता है, दोनों का परस्पर अच्छा से ज्वाइंट नहीं हो पाया। उससे क्या होता है जैसे ही जब बॉन्डिंग करेंगे तो आपका बीम से पानी टपकेगा।
ये सब प्रॉब्लम है। तो आपको अगर घर बनाने से रिलेटेड कुछ भी तरह का डाउट होता है, आप हमें व्हाट्सअप कीजिए। कॉन्टैक्ट डिटेल मेरा इस वीडियो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, तो अबाउट टैब में मिल जाएगा। हम आपके समस्या को समाधान करेंगे। और कभी भी गलती से ढलाई के समय ही जो है उसके ऊपर सीमेंट का घोला मत मारिए, नहीं तो ऐसा ही हाल होगा। और साथ ही लोग एक और चीज़ करते हैं, ढलाई हो गया प्रॉपर तरीके से, उसमें पानी का क्यूरिंग हो जाने के बाद दस दिन बाद फिर से उसमें मसाला दे करके जो है लोग पनिंग ढलाई घोला देते हैं, वो चलेगा। या नहीं तो छः एम एम का चाहे दस एम एम का गिट्टी के साथ ग्रेडिंग करके उसमें जो है स्लोप देते हैं भाई कि भाई पानी जो है बरसात का पानी एक जिधर रेन वाटर पाइप दिए हैं उसको के निकल जाए, ये आप कर सकते हैं। लेकिन कंक्रीट के ऊपर कभी भी इस तरह का गलती ना करें कि भाई उसके ऊपर आप क्या करें, भाई ढलाई के साथ ही घोला मारते जाए, ऐसा ही हाल होगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप ऐसा गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया ज़रूर इसको जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। नीचे थैंक्स का टैब है ना, वहाँ पर आप क्लिक करके आप हमारी मेहनत को सपोर्ट कर सकते हैं। और ख़ास करके हमारे चैनलवा को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी आप क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस ये होता है जब जब civil engineer deepak kumar कोई नया वीडियो आपके लाएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन में दिखेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।